Kashish news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। VIP supremo Mukesh Sahani और बीजेपी सांसद के बीच जो लड़ाई छिड़ी है वो थमने का नाम नहीं ले रही है। बीजेपी सांसद अजय ajay nishad की हम बात कर रहे हैं, यानी ajay nishad और VIP supremo Mukesh Sahani दोनों आमने सामने हैं और लगातार बयानों के तीर चल रहे हैं। नया बयान भी सामने आया है, आपको बताएं, इस बार कह दिया गया है कि सहनी अगर यूपी का चुनाव लड़े तो उनके मंत्री की कुर्सी चली जाएगी। जी हाँ, आपको बताएं कि जिस तरह से लगातार बोचहा सीट पर, बोचहा सीट जो जहां पर मुसाफिर पासवान विधायक थे, उनका निधन हो गया, उसके बाद अब यहां पर उपचुनाव हो गए और इस बोचहा सीट को लेकर bihar में तन गई है। और उधर mukesh sahani जिस तरह से यूपी में एक सौ पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो बार-बार bihar से उन्हें चेतावनी मिल रही है कि यूपी में अगर उन्होंने सीएम योगी आदित्यनाथ का रास्ता रोकने की कोशिश की तो bihar से भी वो बेदखल हो जाएंगे, bihar में जो उना, उनका जो मंत्री पद है वो भी चला जाएगा। तो ajay nishad ने इसकी कमान संभाल रखी है, जो सांसद हैं मुजफ्फरपुर के। तो पूरी खबर आपको बताएं, दरअसल यूपी में VIP सुप्रीमो और bihar सरकार में मंत्री mukesh sahani के एक सौ पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ने के ऐलान करने के बाद सियासत लगातार गर्म है। हाल में ही मंत्री और मुजफ्फरपुर से बीजेपी सांसद ajay nishad के बीच जमकर जुबानी जंग चली थी। जी हाँ, उसके बाद बीजेपी सांसद ने अब एक और बड़ा बयान दे दिया है। लगातार इन दोनों के बीच रस्साकसी चल रही है और इसमें अब जो बीजेपी सांसद ने कहा है, नया उनका जो बयान आया है ताज़ा, उसमें उन्होंने साफ कर दिया है कि अगर mukesh sahani उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने के अपने फैसले पर अड़े रहेंगे तो उन्हें मंत्री पद खोना पड़ सकता है। आखिर अब इसके पीछे क्या कहानी है, पूरी बात बताएंगे। अ, उन्होंने कहा है कि मार्च में चुनाव के नतीजे तो सामने आ ही जाएंगे, इसमें तो सब साफ हो जाएगा, लेकिन mukesh sahani को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा क्योंकि जून में उनका मंत्री पद हाथ से चला जाएगा। अगर उन्होंने कुछ भी ऐसी गड़बड़ी की, यूपी में चुनाव लड़ा उन्होंने और यू, यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ का रास्ता रोकने की कोशिश की तो मंत्री पद चला जाएगा। अब कैसे जाएगा ये बताएं थोड़ा सा आपको। दरअसल mukesh sahani एमएलसी हैं और उनका टर्म जून में ख़त्म होने वाला है, तो फिर से उन्हें चुनाव की ज़रूरत पड़ेगी और वो बीजेपी के सहारे ही एमएलसी बने थे। तो बीजेपी ने बड़ी बात कही है कि अगर ना वो एमएलसी बनेंगे और न ही मंत्री पद उनका बचेगा। तो ये बड़ी बात आपको बता रहे हैं, बड़ा बयान सामने आया है।
आज उनका साफ साफ कहना है कि आज वो जो कुछ भी हैं BJP की बदौलत हैं। पहले भी वो कई बार चुनाव लड़े और हार गए थे। इस बार उन्होंने BJP का हाथ थामा और जीत मिली और हमें ही आंखें दिखा रहे हैं, यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो साफ साफ चेतावनी दे दी है mukesh sahani को। दरअसल mukesh sahani जिस तरह से यूपी में BJP को साफ साफ चुनौती दे रहे हैं, सीधे सीधे चुनौती दे रहे हैं और एक सौ पैंसठ सीटों पर उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो चुनाव लड़ेंगे। दरअसल चुनावी जंग की जब उन्होंने यूपी में शुरुआत की थी, उसी वक्त उनका सामना BJP से हो गया था। BJP के खिलाफ जब उन्होंने अपने अभियान की शुरुआत करने की कोशिश की थी, बनारस पहुंचे थे तो वहां से उन्हें रिटर्न बैक कर दिया गया था। एयरपोर्ट से ही उन्हें वापस पटना भेज दिया गया था। उसके बाद से mukesh sahani लगातार BJP के खिलाफ आग उगलते रहे हैं, खास करके यूपी के चुनाव के अगर परिप्रेक्ष्य में देखें तो, क्योंकि bihar में तो उनकी सरकार है BJP के साथ, BJP के साथ सरकार में वो शामिल है। तो आपको बताएं, उन्होंने ajay nishad जो है BJP के सांसद, उन्होंने कह दिया है कि बोचहा में हम उनका रास्ता रोक देंगे। अगर वह यूपी में योगी जी का रास्ता रोकेंगे तो हम बोचहा में उनका रास्ता रोकेंगे। अभी भी समय है, वापस आ जाएं। अगर वो अपनी जीत पर अड़े रहेंगे तो BJP को भी सोचना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि मेरे रहते तो यह संभव नहीं होगा। हमने अपना निर्णय शीर्ष नेतृत्व को बता दिया है। अब निर्णय उनके ऊपर है, क्योंकि पार्टी में सब कुछ शीर्ष नेतृत्व ही तय करता है। तो <clears throat> जिस तरह से ajay nishad ने लगातार तेवर अपनाए हुए हैं, कड़े तेवर mukesh sahani के खिलाफ, और लगातार वो बता रहे हैं कि mukesh sahani जो है जिस तरह से यूपी में चुनाव लड़ने गए हैं, वो उन्हें अब कदम वापस खींच लेना चाहिए। अभी भी वक्त है, अगर उन्होंने कुछ गड़बड़ी की तो bihar में उसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा, मंत्री पद से हाथ उन्हें धोना पड़ेगा। सांसद ने कहा कि यूपी में चुनाव लड़ने का ऐलान तो कर चुके हैं, लेकिन एक सौ पैंसठ उम्मीदवार वो लाएंगे कहां से? उन्होंने दावा किया कि मंत्री को उम्मीदवार मिलना मुश्किल है। इसके अलावा वह यूपी में चार अंक के आंकड़े को भी नहीं छू पाएंगे, नौ सौ निन्यानवे के आंकड़े पर आउट हो जाएंगे। यूपी में निषाद समाज बहुत जागरूक है, वे लोग इनकी बातों में नहीं फंसने वाले हैं। तो उनका साफ-साफ कहना है कि जहां वो चुनाव लड़ रहे हैं वहां एक हज़ार वोट भी जुटाना उनके लिए मुश्किल है। निषाद समाज वहां का जागरूक है। तो एक बार फिर से mukesh sahani और BJP सांसद अजय स-, ajay nishad के बीच जुबानी जंग छिड़ गई है। ajay nishad ने चुनौती दे दी है कि अगर BJP में वो चुनाव लड़े और योगी, सीएम योगी आदित्यनाथ का रास्ता रोकने की कोशिश की, यानी उन्हें सत्ता से जिस तरह से वो बेदखल करने का सपना पाल रखे हैं mukesh sahani, तो bihar में उनके लिए बड़ी मुश्किल खड़ी कर देगी BJP. मंत्री पद भी छिन जाएगा mukesh sahani का। बने रहिए kashish news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।